हेलो दोस्तों, आज का वीडियो Simple व Easy तरीके से Wall decor है। इसमें ज़्यादा कुछ चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बस घर के रखे सामान से फटाफट बन जाएगा और ना ही ज़्यादा मेहनत है और देखने में बहुत सुंदर है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमें इसके लिए cardboard की ज़रूरत है। कोई भी cardboard चलेगा आपका, चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग वाला cardboard हो या आपका केक शॉप का, कुछ भी cardboard चाहिए होगा हमें। तो हम लोग cardboard लेंगे। इसमें मैंने सेवन बाई ग्यारह इंचज़ का लिया है। फिर मैंने इस पर ग्रे कलर कर दिया है और मैंने एक से दो लिए हैं। आप चाहे तो चार पांच भी ले सकते हैं और आप कलर को भी अपने हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं। ये देखने में बहुत सुंदर लगता है। मैंने फिर वाइट पेपर अलग लिया है और उस पर पिंक कलर से जो राउंड टेप होता है उसके ऊपर मैंने कलर लगा के उसके ऊपर उसकी शेप बनाई है। इसके साथ ही मैंने छोटे छोटे जो शेप बनाई है वो कलर के, जो हमारे वाइट कलर या ये सब कलर आते हैं उसके ढक्कन से बनाई है। फिर मैंने जो शेप बनाई है उन पर कहीं कहीं पे कलर फिल कर दिया, जिससे कि बबल जैसा लुक आ रहा है और ये देखने में बहुत सुंदर है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको और वीडियो मिल सके देखने को, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। इस तरह से मैंने दो पीस तैयार किए हैं जो देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। कलर फिल करके बबल जैसे लगने लगे हैं। अब मैंने इनको बीच में जो हमने cardboard का बनाया था उसमें बीच में इसको चिपका देना है, जिससे कि ये अच्छे से उभर आए। और उसके बाद हमने फिर ब्लैक मार्कर से अपने लीफ, फ्लावर ये सब शेपें बनाई है। कुछ शेपों में मैंने कलर फिल किया है और कुछ में मैंने खाली स्पेस छोड़ के या लाइनिंग वर्क किया है। ये चीज़ आप मार्कर से भी कर सकते हैं और अगर आपके पास ब्लैक कलर है तो आप कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। ये ब्लैक कलर से इसलिए वैसे तो डिफरेंट कलर से भी कर सकते हैं, लेकिन ये देखने में ब्लैक से उभरता हुआ नज़र आता है तो और अच्छा लगता है। तो मैंने इसमें ब्लैक कलर का यूज़ किया है। आप चाहें तो मार्कर भी यूज़ कर सकते हैं। कुछ जगह को मैंने फिल किया, लेकिन कुछ को मैंने सिर्फ लाइनिंग वर्क के साथ छोड़ दिया। तो ये आ, दोनों जब मेरे रेडी हो जाएंगे उसके बाद मैंने इस पर जो आइसक्रीम स्टिक होती है उसका मैंने इसके चारों ओर बॉर्डर बनाया है। वो आइसक्रीम स्टिक जो होती है पतली वाली मैंने ली है, मोटी वाली नहीं, और वो लंबी भी आती है, तो उससे मैंने इसको पूरा बॉर्डर की तरह यूज़ किया है। तो इसका बॉर्डर बनने से ना ये और भी सुंदर हो गया है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा आपको कैसा लगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है या कुछ भी होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगी, सॉल्व ज़रूर करूंगी। और आप मुझे बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, आपको ये Wall decor कैसा लगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। है ना, ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और देखने में भी सुंदर लग रहा है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको इसमें सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी। तो अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नए आइडिया के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।